एक सवाल लोग ये भी पूछते हैं कि ये IL-6 वास्तव में करता क्या है। तो ये जो इंटरल्यूकिन 6 या जो IL-6 है, ये हमारे शरीर की रक्षा प्रणाली के जो सैनिक हैं उनको सक्रिय करता है, हमारी रक्षा प्रणाली को ये एक्टिवेट करता है ताकि वो इन्फ्लेमेशन या इन्फेक्शन से लड़ाई लड़ सकें। अब इस लड़ाई लड़ने के लिए वो कई सारे तकनीक अपनाता है। तो उसमें सबसे पहले तो वो ये करता है कि IL-6 जो है वो बोन मैरो के ऊपर काम करता है और नए नए डब्ल्यू बी सीज को बनाता है, क्योंकि यही डब्ल्यू बी सीज जाके इन्फेक्शन से लड़ेंगे, यही डब्ल्यू बी सीज जाकर एक तरीके से वो सैनिक होते हैं जो जाकर वहां पर लड़ाई लड़ेंगे। तो पहले तो वो हिमेटोपोएसिस करता है जिसमें वो डब्ल्यू बी सीज की मात्रा को बढ़ाता है। दूसरे IL-6 fever create करता है। फीवर बनाने से वो शरीर का तापमान ऐसा कर देता है जिससे कि जो बैक्टीरिया या वायरस या जो भी इन्फेक्टिंग एजेंट है वो उस तापमान में डीएक्टिवेट हो सके। तीसरे, वो हमारे रक्त प्रवाह से होते हुए ये जो IL-6 जब बनता है तो ये हमारे रक्त प्रवाह में, हमारे खून की धारा में बहते हुए वो लिवर में पहुंचता है और वहां से वो सीआरपी, फाइब्रिनोजन और तरह तरह के दूसरे जो इन्फ्लेमेटरी मार्कर्स हैं उनको वो रिलीज करवाता है। उनको रिलीज करवाकर वो अगेन वो क्या करता है, फीवर मैकेनिज्म में तापमान बढ़ाने का काम करता है और दूसरे डब्ल्यू बी सीज को रिक्रूट करके वहां पर वो लड़ाई लड़ने का काम करता है ताकि हम आ, उस इन्फेक्शन से लड़ सकें। तीसरे, ये IL-6, ये इंटरल्यूकिन 6 मैक्रोफेजेस यानी कि जो डब्ल्यू बी सीज के एक बड़े प्रकार के डब्ल्यू बी सीज होते हैं उन मैक्रोफेजेस को ये फेगोसाइटोसिस के लिए प्रमोट करता है। फेगोसाइटोसिस का मतलब होता है हमारे जो डब्ल्यू बी सी यानी हमारे जो सैनिक सेल्स होते हैं वो उस इन्फेक्टिव एजेंट के, चाहे वो वायरस हो या बैक्टीरिया हो, उसको लोग एनगल्फ कर लेते हैं, उसको वो खा जाते हैं। तो इस तरीके से मैक्रोफेजेस को वो उन मैक्रोफेजेस को ये IL-6 promote करता है कि ये उस बैक्टीरिया या वायरस को खा जाएं। तो इन तीन चार तरीकों से, इन तीन चार जो टेक्निक्स हैं उसकी, इन्हीं तरीकों से ये IL-6 हमारे शरीर की रक्षा प्रणाली को सक्रिय करके हमें इन्फेक्शन और इन्फ्लेमेशन से बचाता है।